एक वक्त में भारत के लिए पारी की शुरुआत करने वाले खिलाडी गौतम गंभीर अपनी राजनितिक पारी का अगास कर सकते हैं खबर एक गंभीर आने वाले चुनावों में बीजेपी के टिकेट पर दिल्ली में चुनाव लड़ सकते हैं खबर तो ये भी है कि बीजेपी आने वाले चुनावों में गंभीर की राजनितिक पारी का अगास करना चाहती है दिल्ली में अपनी राजनितिक पकड को मस्बूत बनाने के लिए पार्टी ये फैसला ले सकती है गंभीर दिल्ली के एक जाने बाने चहरे है तो दूसरी बात गंभीर खुद भी दिल्ली से ही आते है इसलिहास से गंभीर बीजेपी के लिए आने वाले चुनावों में तुरुप का इका साबित हो सकते है राजनीती में गंभीर के अगास के लिए सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है ऐसे आपको बता दे कि गंभीर ने अभी क्रिकेट को अलविदा नहीं कहा है तो वही बीजीपी के इस राजनीतिक न्योते को स्विकार कर सकते है गंभीर ने अपना आखरी टेस्ट मैच 2016 में खेला था तो वहीं 2012 के बास गंभीर ने कोई भी सेमित ओवर का मैच भारत के लिए नहीं खेला है आपको बता दे कि 2007 के विश्व कप को जिताने में भी गंभीर ने एहम योगदान दिया था